Hello students, this is CA Karishma Bansal from My Future Academy. Let's start with our next topic, Joint Hindu Family Business. Joint Hindu family business एक बहुत ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, जहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे ना जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं ना वो लोग एक साथ आके बिजनेस करते हैं और उसको as a H U F Hindu undivided family, इसको एच यू एफ बोलते हैं, बट, uh, एक्चुअल में एक्ट है H U F, that is Hindu undivided family के नाम पे उसको रजिस्टर करवा देते हैं। ये हिंदू लॉ से गवर्न होता है। The base, uh, the basis of membership of this business is the birth in a particular family and three successive, three successive generation can be members in the business. ऐसा बोल रहे हैं कि भाई यहाँ पे मेंबर बनने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो जिस फैमिली का एच यू एफ है उस फैमिली में अगर आप जन्म लेते हो तो ही आप मेंबर बन सकते हो, ठीक है। The business is controlled by the head of the family. ये जो बिजनेस होता है वो बिजनेस, ये जैसे मेरी फैमिली है, ये फैमिली में इस फैमिली के ये तीन लोग हैं, ये तीन में ये हेड है, ये तीनों ने मिलके एच यू एफ बनाई। ये जो एच यू एफ है वो कौन भाई, ये कौन संभालेगा, ये जो हेड है सबसे बड़ा बंदा है वो संभालेगा। इस हेड को एच यू एफ में कर्ता बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कर्ता, ठीक है। All members have equal, equal ownership right over the property of ancestors and they are known as coparceners. ऐसा बोल रहे हैं जो भाई, जो जैसे ये है या, या ये करता है, ये, ये नहीं कि इसके पास ज़्यादा ओनरशिप है, ये सिर्फ मैनेजमेंट का सारा काम ये करता है, बट ऐसा नहीं, बा-, जितने मेंबर्स हैं सबके पास अपने पूर्वजों की प्रॉपर्टी पे इक्वल ओनरशिप राइट है और इक्वल उनके पास सारी अथॉरिटी है। तो इसीलिए इन सारे मेंबर्स को क्या बोला जाता है, को पार्सनर्स, ठीक है। आगे there are two system which, which governs membership in a family. Dayabhaga Mitakshara system. Dayabhaga system prevails in West Bengal and allow both the male and female member of the family to be co-partners. ऐसा बोल रहे हैं दयाभागा जो सिस्टम है वो वेस्ट बंगाल में है, वहाँ पे मेल और फीमेल दोनों को-पार्टनर्स बन सकते हैं, जबकि मिथाकशरा सिस्टम कहाँ पे है, इंडिया में है एक्सेप्ट वेस्ट बंगाल, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मेल मेंबर्स को पार्टनर्स बन सकते हैं। जो मेन फीचर्स है, प्लीज़ ये आप लोग रीड कर लीजिएगा, इसके अंदर कुछ भी डाउट हो तो मुझे बताइएगा। Gender equality in joint Hindu family और रियलिटी, इसमें बता रहे हैं कि भाई भले कोई कोई एक्ट ऐसा बोलता है कि हम तो इक्वल राइट दे रहे हैं, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं है, उन लोगों को इतना इक्वल राइट प्रोवाइड नहीं किया जाता। इक्वालिटी है ना, अ, जितनी मिलनी चाहिए उतनी ये हिंदू में, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का जो एक्ट है ना उसमें प्रोवाइड नहीं किया गया है। अब आते हैं अपन फीचर्स पे कि what are the features of Hindu undivided family, that is, uh, H U F का फीचर्स क्या क्या है। सबसे पहले फॉर्मेशन, For a joint business family, there should be at least two members in the family and ancestors' properties to be inherited by them. The, bu-, the business does not require any agreement as membership by, is by birth. It is governed by Hindu Succession Act 1956. देखो फॉर्मेशन, ये फॉर्म कैसे होती है, इसके अंदर भाई कम से कम दो लोग होने चाहिए। ये दो लोगों के पास अपने पूर्वजों की कोई प्रॉपर्टी होनी चाहिए जिसमें ये लोग बिजनेस करना चाहते हैं, और इन लोगों को कोई एग्रीमेंट वेग्रीमेंट नहीं बनाना पड़ता है बस, क्योंकि इन लोगों का जो मेंबरशिप है वो तो बाय बर्थ है, मतलब ये लोग इस फैमिली में पैदा हुए हैं तो ये लोग सक्सेशन एक्ट 1956 से गवर्न होती है, मतलब उसको उ-, इस एक्ट के अंदर जो चीज़ें लिखी होती है वो सारी फॉलो करनी पड़ती है। लायबिलिटी, यहाँ पे कर्ता को छोड़ के और सबकी जो लायबिलिटी है वो लिमिटेड है। क्या बोला मैंने, मतलब कर्ता की लायबिलिटी अनलिमिटेड है और सबकी लायबिलिटी लिमिटेड है। देखो, the liability of all members except karta is limited to their share of coparcener property of the business. The karta however is unlimited liability. ऐसा बोल रहे हैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कर्ता की लायबिलिटी अनलिमिटेड, मतलब कर्ता को अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी बेच के भी डेट को चुकाना पड़ेगा, जबकि दूसरे मेंबर्स को वो नहीं है। दूसरे मेंबर्स की जो लायबिलिटी है उनका मार्केट अपना बोलते हैं ना बिजनेस में जितना शेयर है उतना ही उनका जो लायबिलिटी है वो लिमिटेड है। जैसे कि 10 लाख का लॉस हुआ, ठीक है, ये दो लोग हैं, ये कर्ता है और ये बंदा है, ठीक है, ये 50% तक का बोलते हैं ना इसका काम है, और चलो इसका जो, अ, जो शेयर है वो 20% है, कर्ता की लायबिलिटी अनलिमिटेड है। ये बीस दस लाख में से इसको तो सिर्फ कितना लॉस भरना है, इसको सिर्फ 2 लाख का लॉस भरना है, तो बच्चा कच्चा लॉस कौन भरेगा? 8 लाख का लॉस है और फर्म में मतलब लॉस है तो ऑब्वियसली बात है फर्म में कुछ पैसा नहीं होगा, तो ये 8 लाख का पूरा का पूरा लॉस कर्ता को भरना पड़ेगा, इसीलिए कर्ता की लायबिलिटी अनलिमिटेड है और सबकी लायबिलिटी लिमिटेड है। Control, The control of the family business lies with the karta. He takes all the decision and is authorized to manage the business. His decisions are binding on the. ऐसा बोल रहे हैं कि जो कंट्रोल है वो पूरा का पूरा कर्ता के हाथ में है। भाई डिसीजन सबसे डिस्कस ज़रूर किया जाता है, पर जो डिसीजन कर्ता लेता है वो फाइनल है और सारे मेंबर्स को वो डिसीजन को मानना पड़ता है। कंटिन्यूटी, ये यहाँ पे सबसे अच्छा चीज़ है कि कर्ता के मरने के बाद बिजनेस बंद नहीं हो जाता। कर्ता के मरने के बाद जो फैमिली में दूसरा बड़ा एल्डेस्ट पर्सन होता है ना, वो कर्ता की पोजीशन नहीं, hence minor can also be the member of the business. Generally है ना, जो ऑर्गेनाइजेशंस होती है ना बड़ी बड़ी, उसके अंदर माइनर्स पार्टनर नहीं बन सकते। माइनर मतलब जो तुम्हारे 18 साल के नीचे के हैं। बट यहाँ पे जो एच यू एफ है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिलीज़ है, उसके अंदर माइनर पार्टनर्स होते हैं। क्यों? क्योंकि भाई एच यू एफ में तो आप मेंबर कब बनते हो? आप जब जन्म लेते हो तब से ही आप मेंबर बन जाते हो अगर आप मेल हो तो, राइट। तो एक बार वापस इसके जो, अ, जो फीचर्स है वो पढ़ लेते हैं। सबसे पहले फॉर्मेशन, लायबिलिटी, कंट्रोल, उसके बाद कंटिन्यूटी और माइनर मेंबर। वापस एक बार, फॉर्मेशन, लायबिलिटी, कंट्रोल, कंटिन्यूटी और माइनर मेंबर। ठीक है, आते हैं मैरिज पे। The advantages of joint Hindu family businesses are as follow. H U F के जो एडवांटेजेस है वो क्या है? इफेक्टिव कंट्रोल, कर्ता के पास सारा पावर्स है, तो इसमें क्या होता है ना, कर्ता जो डिसीजन लेता है वो सबके ऊपर बाइंडिंग होता है, तो उस वजह से दूसरे लोगों में कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता और फटाफट डिसीजंस लिए जाते हैं। तो इफेक्टिव कंट्रोल ये बोलने की बात है। एक्चुअल में देखा जाए ना तो कभी-कभी because of this कि कर्ता ही सारा डिसीजन लेता है, उस वजह से कभी-कभी फैमिली में डिस्प्यूट्स होते हैं। ठीक है, आगे कंटिन्यूड बिजनेस एग्जिस्टेंस। सब सेकेंड एडवांटेज है कि कर्ता के मरने के बाद भी तुम्हारा जो बिजनेस है वो बंद नहीं होता, बिजनेस ऑपरेशन कंटिन्यू रहता है। इस सेकेंड एडवांटेज हो गया कंटिन्यूड बिजनेस एग्जिस्टेंस। फर्स्ट हो गया इफेक्टिव कंट्रोल, क्योंकि सारे डिसीजन वो खुद लेता है तो इसीलिए प्रॉम्प्ट डिसीजन और फ्लेक्सिबल डिसीजन मेकिंग होता है। कंटिन्यूड बिजनेस एग्जिस्टेंस, क्योंकि मरने के बाद बिजनेस बंद नहीं होता, तो second point is continue business existence. Third, limited liabilities of members. भाई थर्ड एडवांटेज ये है कि जो कर्ता के अलावा दूसरे लोग हैं उनकी लायबिलिटी लिमिटेड है, तो उनके लिए तो ये फायदा। फैमिली मेंबर्स अगर रन करते हैं तो ऑब्वियसली बात है वो खुद का बिजनेस है, खुद का बिजनेस ग्रो होगा तो अच्छा खुद को ही लगेगा। तो इस वजह से ऐसे बिजनेस में ज़्यादा लॉयल्टी और ज़्यादा कोऑपरेशन के साथ काम किया जाता है और बिल्कुल भी डिस्प्यूट्स होने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। जबकि ऐसा नहीं है, अगर इन रियलिटी देखें तो बिजनेस जो होता है ना वो अगर है ना फैमिली वाले करते हैं ना तो उसमें ज़्यादा डिस्प्यूट्स होते हैं, राइट। चलिए वापस रिवाइज कर लेते हैं। Effective control, continued business existence, limited liability of member, increase loyalty and cooperation. आगे आते हैं लिमिटेशंस पे। लिमिटेड रिसोर्स, क्योंकि भाई यहाँ पे जो फैमिली के पास रिसोर्सेज है वो तो क्या है भाई, पूर्वजों ने जितना दिया है उतना ही रिसोर्स है, तो इस वजह से यहाँ पे जो रिसोर्सेज है वो लिमिटेड होते हैं। हमारे पास यहाँ पे ज़्यादा स्कोप नहीं है हमारे बिजनेस को एक्सपांड करने का। तो लिमिटेशन ऑफ एच यू एफ में फर्स्ट लिमिटेशन है limited resources. Second, unlimited liability of कर्ता। भाई भाई लिमिटेड लायबिलिटी सिर्फ और सिर्फ मेंबर्स की है, अनलिमिटेड कर्ता की तो लायबिलिटी अनलिमिटेड है, तो उसके लिए तो ये डिसएडवांटेज का पॉइंट है। पूरा का पूरा बर्डन यहाँ पे, ऐसा तो नहीं कि पूरा प्रॉफिट कर्ता को मिल रहा है, प्रॉफिट सब लोग मिल खाते हैं, बट पूरा पूरा बर्डन आता है वो कर्ता पे आता है। तो इसीलिए इसका एक लिमिटेशन है कि भाई कर्ता की जो लायबिलिटी है वो अन, जो है वो अनलिमिटेड है। थर्ड डिसएडवांटेज है डोमिनेंस ऑफ कर्ता।
कर्ता क्या होता है ना, पूरा का पूरा बिजनेस रिलेटेड डिसीजन लेने का काम, बिजनेस को मैनेज करने का काम, बिजनेस को ऑथराइज करने का काम करता है। होता क्या है, कभी-कभी कर्ता खुद को है ना भगवान मान लेता है कि ये बिजनेस तो भाई मेरा ही है, तो उस वजह से लोगों में ये जो अंदर अंदर है बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट्स होने चालू हो जाते हैं और कॉन्फ्लिक्ट होना चालू हो जाता है, तो फैमिली धीरे धीरे टूट जाती है, फैमिली की यूनिटी टूट जाती है। तो डोमिनेंस ऑफ कर्ता मतलब ये होता है। लिमिटेड मैनेजरियल स्किल, सिंस कर्ता क्या, एक कर्ता भाई कर्ता का काम है पूरा बिजनेस मैनेज करना, चीज़ें खुद से मैनेज कैसे करेगा, उसके अंदर वही कुछ कुछ स्किल्स होगी, बस सारी स्किल्स तो नहीं होगी। इस वजह से आज के टाइम पे धीरे धीरे जो Hindu undivided family that is ये जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेसेस जो है वो नंबर कम हो रहे हैं और ज़्यादा तुम लोगों को सोल प्रोप्राइटरशिप पार्टनरशिप दिखेंगे जो स्मॉल स्केल बिजनेस कर रहे हैं उसके अंदर। ठीक है, तो एक बार इसकी चारों लिमिटेशंस वापस देख लेते हैं क्या है पाँच चारों लिमिटेशन। फर्स्ट है लिमिटेड रिसोर्सेज, सेकंड है अनलिमिटेड लाइबिलिटी ऑफ कर्ता, थर्ड है डोमिनेंस ऑफ कर्ता, फोर्थ है लिमिटेड मैनेजरियल स्किल्स। अब आते हैं पार्टनरशिप के ऊपर। आज अपन लोग पार्टनरशिप के सिर्फ फीचर्स तक करेंगे, कल अपन इसके मेरिट लिमिटेशन और आगे का पार्ट करेंगे, क्योंकि पार्टनरशिप बहुत बड़ा पार्ट है, वो आज अपन कवर नहीं करते, आज अपन फीचर्स कर लेते हैं ताकि कल अपन के ऊपर कम बर्डन हो। पार्टनरशिप, पार्टनरशिप क्यों आया? Partnership because of sole proprietorship की लिमिटेशंस की वजह से आया। सोल प्रोप्राइटरशिप में एक लिमिटेशन थी कि भाई मैं सारा काम अकेले कैसे करूं, मैं सारा पैसा अकेला कहाँ से लाऊं, तो उस वजह से पार्टनरशिप उस लिमिटेशन का आंसर था कि भाई पार्टनरशिप के थ्रू आप ये चीज़ कर सकते हैं। Partnership is a relationship between person competing to make contract who have agreed to carry on lawful business in a common with view to private gain. क्या बोल रहे हैं, पार्टनरशिप में दो या दो से ज़्यादा लोग एक कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं ताकि वो लोग एक बिजनेस कर सके जहाँ पे उनका पर्पस क्या है, कुछ प्रॉफिट कमाना। प्रॉफिट यहाँ पे इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 है जो हमारे पार्टनरशिप को क्या करता है, गवर्न करता है। हमको सारे डिसीजन इस एक्ट के हिसाब से लेने पड़ते हैं। The relation between person who have agreed to share the profit of the business carried on by और any of the one of them acting for all. Partnership मतलब क्या बोल रहे हैं, भी प्रॉफिट होगा वो हम आपस में जो भी एग्रीड रेशियो होगा उसमें बांटेंगे। अब पार्टनरशिप के क्या-क्या फीचर्स है उस पे आते हैं। फीचर्स में सबसे फर्स्ट है feature definitions given above point follows major characteristics. अपन को डेफिनेशन के थ्रू ही बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स। सबसे पहले फॉर्मेशन, एक पार्टनरशिप को फॉर्म करने के लिए अपन को इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में जो जो दिया हुआ है उस हिसाब से करना पड़ता है। इसके लिए एक लीगल एग्रीमेंट की ज़रूरत होती है जिसके अंदर पार्टनर का नाम की उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या रहेगा, वो एक्टिव पार्टनर है, नॉमिनल पार्टनर है, किस टाइप का पार्टनर है, सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्क्राइब की जाती है। तो फर्स्ट फॉर्मेशन में भाई कोई भी पार्टनरशिप किस बेसिस पर फॉर्म होती है? इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के बेसिस पर फॉर्म होती है और उसमें एक लीगल डॉक्यूमेंट बनाया जाता है जिसके अंदर पार्टनर का नाम, वो लोग किस तरह से लॉस शेयर करेंगे, क्या उन लोगों का तरीका होगा बिजनेस कंडक्ट करने का, सारी चीज़ें वहाँ पर लिखी जाती है। सेकेंड, लायबिलिटी। यहाँ पे जो लायबिलिटी है वो अनलिमिटेड होती है दोनों पार्टनर की, उनकी पर्सनल एसेट्स भी यूज़ हो सकती है अगर डेट पूरा नहीं रीपे कर पाए तो। इसीलिए पार्टनरशिप में दोनों बंदे जॉइंटली और इंडिविजुअली लायबल है अपने जो डेट्स है, कंपनी के जो बिजनेस के डेट्स है उसको पे करने के लिए। हर बंदा जॉइंटली रिस्पॉन्सिबल है एक बिजनेस में कंट्रीब्यूट करने के लिए अगर उसको कुछ लॉस होता है। जैसे कि 10 लाख का लॉस हुआ, 10 लाख का लॉस में से 2 लाख तो भाई प्रो-, चलो बिजनेस में प्रॉपर्टी थी तो वो बेच के आ गया, अभी भी 8 लाख का लॉस रिकवर करना बाकी है, 8 लाख का डेट रिपे करना बाकी है। तो क्या होगा, दोनों पार्टनर 4-4 लाख अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी से लेके आएंगे और ये डेट को फुलफिल करेंगे। तो यहाँ पे दोनों बंदे जॉइंटली और सीवियरली रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, लॉस को रिकवर करने के लिए। आगे, हाँ, कभी-कभी पार्टनरशिप में, अ, एग्रीमेंट में अगर कुछ और तरीके से लिखा हो कि भाई अगर लॉस होगा तो मैं ये नहीं देगा, ऐसा कभी लिखा नहीं जाता, पर कुछ लिखा हो तो फिर वो चीज़ एप्लीकेबल होगी। पार्टनरशिप एग्रीमेंट हमेशा से एक्ट करना है। थर्ड, रिस्क बियरिंग। रिस्क यहाँ पे दोनों ही बियर करते हैं। The partners bears the risk involve in the business, the rewards come in form of profit which are share by the partner in agreed ratio. ऐसा बोल रहे हैं, रिस्क यहाँ पे दोनों शेयर करते हैं और रिस्क के सामने जो रिवॉर्ड मिलता है वो लोग एग्रीड रेशियो में, जो भी रेशियो मतलब 60% 40% जो भी एग्रीड रेशियो में डिसाइड हुआ है वो उस हिसाब से उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। डिसीजन मेकिंग एंड कंट्रोल, भाई डिसीजन मेकिंग और कंट्रोल डिपेंड करता है पार्टनरशिप एक्ट में किस तरह से उनको अथॉरिटी दी गई है। अगर दोनों पार्टनर इक्वल है, मतलब 50-50 है, तो उन लोगों की डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी भी इक्वल होगी। डिसीजन यहाँ पे म्यूचुअल कंसेंट, मतलब एक दूसरे की मंजूरी से लिया जाता है, कोई भी दबाव नहीं डाला जाता कि भाई मैंने बोल दिया तो ऐसा ही होगा, नहीं, डिसीजन हमेशा म्यूचुअल होता है। कंटिन्यूटी, पार्टनरशिप का एक लिमिटेशन भी है और ये फीचर भी है कि पार्टनरशिप क्या होता है, अगर एक पार्टनर मर जाता है तो अपन लोगों का वो बिज़नेस एक बार के लिए बंद हो जाता है। जब अपन दूसरा पार्टनर लाते हैं तो अपन को नया पार्टनरशिप का एग्रीमेंट बनाना पड़ता है, तो ही वो पार्टनरशिप वापस रिन्यू होती है। बिना नए एग्रीमेंट के आपकी जो पुरानी पार्टनरशिप है वो ख़त्म हो गई और ऐसा माना जाएगा आपका बिजनेस भी बंद हो गया। तो पार्टनरशिप का ये लिमिटेशन है कि जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप में कंटिन्यूटी का दिक्कत है ना, वैसे पार्टनरशिप में भी कंटिन्यूटी का दिक्कत है कि अगर एक बंदा इंसॉल्वेंट हो जाता है या उसकी डेथ हो जाती है तो उस वजह से जो पूरी पार्टनरशिप है उसका स्टेटस भी उसके हिसाब से चेंज होता रहेगा। मेंबरशिप, कोई मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर का कुछ नहीं है। Needed to start partnership is 2, भाई मिनिमम नंबर 2 है, मैक्सिमम है ना बैंकिंग के केस में 10 है और जो दूसरे केसेस है उसमें 20 है। वापस मिनिमम मेंबर्स 2 चाहिए, ऑब्वियसली बात है एक बंदा कर रहा है तो, तो वो सोल प्रोप्राइटर हो गया, 2 तो चाहिए मिनिमम पार्टनरशिप के लिए। अगर आप बैंकिंग बिजनेस।
सकते हैं। म्यूचुअल एजेंसी मतलब यहाँ पे हर बंदा दूसरे पार्टनर का या बिजनेस का एजेंट है। मतलब जैसे कि अगर मेरा दूसरा पार्टनर कहीं पे जाके कोई एग्रीमेंट करके आ गया, कोई बिजनेस करके आ गया, तो यहाँ पे जितना वो बंदा उस एग्रीमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा ना, उतना मैं भी रिस्पॉन्सिबल होंगी उस एग्रीमेंट के लिए। मतलब वो मेरे लिए एज अ एजेंट है। अगर कोई बन, जैसे मेरा एजेंट कोई काम करता है तो वो काम के लिए जितना मेरा एजेंट रिस्पॉन्सिबल है उतना मैं भी रिस्पॉन्सिबल हूँ ना, राइट। वैसे ही यहाँ पे एक पार्टनर ने अगर कुछ काम किया तो उसके लिए मैं भी उतनी ही रिस्पॉन्सिबल हूँ जितना वो पर-, जो पर्सन है वो रिस्पॉन्सिबल होगा। इसीलिए इसको बोला जाता है mutual agency. The definition partnership highlight the fact that it if, uh, it is a business carried on by all or one of the partner acting for all. In other words, every partner is both the agent and principal. He is an agent of other partner and is represent them and thereby binds them through their acts. He is a principal as he too can bound the other by the. ठीक है, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, दोनों एक दूसरे के प्रिंसिपल और एजेंट है। मतलब दोनों एक दूसरे को अपने एक्ट से क्या करते हैं, बाइंड करते हैं कि हाँ भाई मैंने ये काम किया है तो जितना मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ उतना तू भी रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि मैंने तेरे बिहाफ में ही किया है ना, क्योंकि तू भी इस कंपनी का पार्ट है, इस बिजनेस का पार्ट है, मैं भी इस बिजनेस का पार्ट हूँ, राइट। तो यहाँ पे ये होता है म्यूचुअल एजेंसी। ये म्यूचुअल एजेंसी का जो पॉइंट है ना, ठीक है, म्यूचुअल एजेंसी यहाँ पे ख़त्म हुआ। कि third risk bearing, fourth decision making and control, fifth continuity, sixth membership, seventh mutual agency. ठीक है, कल अपन लोग मैरिज लिमिटेशन से चालू करेंगे, कल अपन पार्टनरशिप वाला पार्ट पूरा खत्म करेंगे।